नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि oxiconazole cream का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, oxiconazole cream को कैसे लगाना चाहिए और oxiconazole cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि oxiconazole cream को लगाते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में oxiconazole cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। oxiconazole cream एक एंटीफंगल दवा है जिसका उपयोग फंगल इन्फेक्शन और यीस्ट इन्फेक्शन होने पर किया जाता है। त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जख्म आदि लक्षण दिखाई देने लगते हैं। फंगल इन्फेक्शन नाखूनों और जांघों में भी हो सकता है, इसलिए नाखूनों और जांघों के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी oxiconazole cream का उपयोग किया जाता है। फंगल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि oxiconazole cream की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज़्यादातर व्यक्तियों में oxiconazole cream की वजह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं, लेकिन कुछ परसेंट व्यक्तियों में oxiconazole cream की वजह से त्वचा में जलन, खुजली, त्वचा में लालपन, सूजन और त्वचा की एक पतली लेयर पपड़ी बनकर उतर सकती है। अब हम डिस्कस करेंगे कि oxiconazole cream को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। oxiconazole cream को लगाने से पहले आपको अपने हाथों और जिस एरिया पर क्रीम को लगाना है उस एरिया को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए और हाथों व प्रभावित एरिया को अच्छी तरह सुखाने के बाद oxiconazole cream की एक पतली लेयर प्रभावित एरिया पर लगानी चाहिए। oxiconazole cream को एक उंगली की मदद से हल्के हाथ से फैला कर लगाना चाहिए और oxiconazole cream को ज्यादा रगड़ कर नहीं लगाना चाहिए। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर oxiconazole cream को दिन में 2 बार लगाने की सलाह देते हैं। oxiconazole cream को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इन्फेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। अब हम डिस्कस करेंगे कि oxiconazole cream को लगाते समय क्या क्या सावधानियां रखनी चाहिए और किन कंडीशंस में oxiconazole cream को लगाना रिकमेंडेड नहीं होता है। oxiconazole cream को आंख, नाक और मुंह के अंदर लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए oxiconazole cream को आंख, नाक और मुंह के अंदर नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको oxiconazole cream या इसके किसी भी इंग्रेडिएंट से एलर्जी है तो आपको oxiconazole cream को नहीं लगाना चाहिए और इसके बारे में डॉक्टर को भी बताना चाहिए। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेग्नेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं oxiconazole cream को लगा सकती है या नहीं। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को डॉक्टर oxiconazole cream को लगाने की सलाह तभी देते हैं जब oxiconazole cream का देना बहुत ही ज़रूरी हो। इसलिए प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को oxiconazole cream को लगाने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका oxiconazole cream से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं।